दोस्तों, Yami Gautam मां बनने वाली है, वो प्रेग्नेंट है, जल्दी उनके घर किलकारियां गूंजने वाली है। Yami Gautam ने साल 2021 में उरी डायरेक्टर आदित्य धर के साथ शादी की थी। अब तीन साल बाद दोनों के घर में नन्हा मेहमान आने वाला है। हिंदुस्तान की रिपोर्ट के अनुसार Yami Gautam से जुड़े सूत्रों ने बताया कि एक्ट्रेस की प्रेगनेंसी को पाँच महीने पूरे हो चुके हैं। बस कुछ महीने बाद एक्ट्रेस मां बनने वाली है। जब से एक्ट्रेस की ये गुड न्यूज़ मिली है, वह काफ़ी एक्साइटेड है। Yami Gautam ने 4 जून 2021 को आदित्य धर के साथ शादी की थी। दोनों ने एक दूसरे को दो साल तक डेट किया था। दोनों की पहली मुलाकात साल 2019 में उरी द सर्जिकल स्ट्राइक पर हुई थी। डिलीवरी डेट के बारे में भी रिपोर्ट में बताया गया कि मई तक Yami Gautam के घर नन्हे मेहमान का आगमन होने वाला है। फिलहाल एक्ट्रेस का पूरा परिवार काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। मालूम हो कि अभी तक Yami Gautam ने इस गुड न्यूज़ को शेयर नहीं किया। Yami Gautam इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म आर्टिकल 370 को लेकर चर्चा में है, जिसका 8 फरवरी 2024 को ट्रेलर रिलीज हो चुका है। फिल्म को आदित्य सुहास ने डायरेक्ट किया है। तो फिल्म में प्रियामणि, इरावती हर्षे, किरण समेत कई स्टार्स हैं। चर्चा है कि फिल्म 23 फरवरी 2024 को सिनेमाघरों में रिलीज होगी।